हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Indian Kanoon in Hindi में। तो दोस्तों, आज हम ये जानेंगे कि दहेज उत्पीड़न के केस में क्या-क्या सबूत होने चाहिए। सबसे पहला मेडिकल सर्टिफिकेट, फिर चश्मदीद गवाह यानी कि लोगों का सपोर्ट, वीडियो क्लिप जहां पर दहेज की डिमांड की गई हो, लॉन्ग ऑडियो क्लिप जो डिटेल में ऑडियो क्लिप होता है कोर्ट उसे भी एक्सेप्ट कर लेती है, मैरिज सर्टिफिकेट, बैंक का जॉइंट अकाउंट, राशन कार्ड, परिवार पत्र जिसमें आपका नाम वाइफ ऑफ हस्बैंड के साथ जुड़ा हुआ होना चाहिए, तो कोर्ट इसमें से कोई भी आइडेंटिफिकेशन एक्सेप्ट कर लेती है। जैसे कि कोई भी ट्रांजैक्शन आपके मायके वालों की तरफ से ससुराल वालों के अकाउंट में की गई हो, जैसे पति या सास, किसी भी व्यक्ति के अकाउंट में आपके मायके वालों की तरफ से कोई बड़ा अमाउंट ट्रांसफ़र किया गया हो, चाहे वो किसी भी कारण से किया गया हो, तो आप बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट भी लगा सकते हैं, जिसमें आप ये कह सकते हैं कि इन्होंने इतने पैसों की मांग करी, हमारे पास इतने पैसे नहीं थे, फिर भी हमने दिए, तो ये भी एक एविडेंस का काम कर जाता है। तो आई होप दोस्तों कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को हमेशा ऑन रखिए, ताकि जब कभी भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँ तो आप उससे अपडेट होते रहें। थैंक यू सो मच दोस्तों।